इकाना स्टेडियम पहुँचे सीएम योगी ने जब थामा बल्ला, लगाए शानदार शॉट्स। इकाना स्टेडियम में रविवार को 36वें अखिल भारतीय एडवोकेट क्रिकेट टूर्नामेंट की ट्रॉफी का अनावरण करने के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश की सत्तावन हजार ग्राम पंचायतों में खेल का मैदान बनाया जा रहा है। महिला और पुरुषों के लिए अलग अलग ओपन जिम भी बनाए जा रहे हैं। विकास खंडों में मिनी स्टेडियम और जिले स्तर पर स्टेडियम का निर्माण किया जा रहा है। सी.एम.योगी ने 36वें अखिल भारतीय एडवोकेट क्रिकेट टूर्नामेंट का किया शुभारंभ। कहा, जीत ही नहीं हार भी देती है आगे बढ़ने की प्रेरणा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को एक इकाना स्टेडियम में all India advocates cricket tournament का शुभारंभ किया। इस मौके पर उन्होंने पिच पर उतरकर बल्लेबाजी में भी हाथ आजमाया। योगी ने दो गेंदों पर शॉट लगाए। साथ में मौजूद लखनऊ बेंच के सीनियर जज जस्टिस ए आर मसूदी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने खेल में टीम भावना को महत्व देते हुए कहा कि खेल हम सबको साथ कार्य करने की प्रेरणा देता है। टीम वर्क से सफलता की संभावना अधिक हो जाती है और टीम वर्क न होने से असफल होने की गुंजाइश भी उतनी ही ज्यादा हो जाती है। हर जीत हमें आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करती है, लेकिन हर हार एक नया सबक होती है और नए प्रोत्साहन के साथ कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम में रविवार को 36वें अखिल भारतीय एडवोकेट क्रिकेट टूर्नामेंट की ट्रॉफी का अनावरण करने के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश की सत्तावन हजार ग्राम पंचायतों में खेल का मैदान बनाया जा रहा है। महिला और पुरुषों के लिए अलग अलग ओपन जिम भी बनाए जा रहे हैं। विकास खंडों में मिनी स्टेडियम और जिले स्तर पर स्टेडियम का निर्माण किया जा रहा है। इससे युवा सही रास्ते पर आगे बढ़ेंगे और नशे से दूर रहेंगे। उन्होंने कहा कि खेल एक टीम भावना के साथ हम सबको सम विषम परिस्थितियों से लड़ने की एक नई प्रेरणा देता है। दूसरा, ये मनोरंजन भी है और तीसरा, अपने आप को आंकलन करने का अवसर भी प्रदान करता है। जब मैच बेंच और बार के बीच हो तो ये न केवल रोचक होता है बल्कि लोगों को प्रेरणा भी देता है। पिछले वर्षों में देश प्रदेश में खेल आगे बढ़ा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी यही इच्छा है। ओलंपिक हो, पैरालंपिक या फिर एशियाड गेम्स, खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने के लिए निरंतर अवसर दिए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वालों को 6 करोड़, रजत पदक जीतने वालों को 3 करोड़ और कांस्य पदक जीतने वाले खिलाड़ी को 1 करोड़ रुपए दे रही है। टोक्यो ओलंपिक में हॉकी के कांस्य पदक जीतने पर टीम के सदस्य और उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी ललित उपाध्याय को डिप्टी एसपी के पद पर नियुक्ति दी। इस बार हम राजकुमार पाल को भी सीधे नियुक्ति देने जा रहे हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड जीतने वाली एथलीट पारुल चौधरी को भी डिप्टी एसपी नियुक्त किया गया है। अब तक प्रदेश सरकार ने 500 खिलाड़ियों को सीधी नियुक्ति दी है। अधिवक्ता कल्याण निधि बढ़ाई, कॉपर्स फंड अब 50 करोड़ का। मुख्यमंत्री ने कहा कि अधिवक्ता कल्याण निधि बढ़ा दी गई है। इसका कॉपर्स फंड 500 करोड़ रुपए कर दिया गया है। अधिवक्ता की असमय मृत्यु पर उसके परिजन को दी जाने वाली डेढ़ लाख की राशि को बढ़ाकर पाँच लाख रुपए किया गया है। अब तक हम 134 करोड़ रुपए अधिवक्ता कल्याण राशि से दिवंगत अधिवक्ताओं के परिवारजनों को वितरित कर चुके हैं। इसमें अधिकतम आयु की सीमा को भी 60 वर्ष से बढ़ाकर 70 वर्ष कर दिया गया है।